So जय हिंद to all the Air Force Agniveer candidate. आप सभी के 15 तारीख को रिजल्ट्स आ चुके हैं। अब आपका Phase 2 बहुत जल्द स्टार्ट हो जाएगा। सो, बिना किसी समय को गवाए अपने Phase 2 की तैयारी में आप जोर शोर से लग जाएं। मुझे पूरी आशा है कि आप सभी ने अपने फिजिकल फिटनेस को प्रॉपरली मेंटेन रखा होगा और जो आपके प्रॉपर स्टैंडर्ड हैं PFT को क्वालिफाई करने के, उन सभी पे आप प्रॉपरली क्वालिफाई कर रहे होंगे। जस्ट फॉर अ रिवीजन, दोबारा अगर जिनको इन्फॉर्मेशन नहीं है उनके लिए ये कि 1600 मीटर की आपकी रेस होगी जो आपको 7 मिनट में सिर्फ क्वालिफाई करना है। उसको क्वालिफाई करने के बाद आपके 10 पुशअप्स हैं, 10 सिटअप्स हैं, 20 स्क्वाट्स हैं। PFT को ओवरऑल क्वालिफाई करने के बाद आपका होता है adaptability test 1। Adaptability test 1 में it is a test of psychology, जिसमें आपके 45 क्वेश्चन रहेंगे and you will have to attempt all those question under 30 minutes. 45 question situation reaction test के रहेंगे, जिसमें लास्ट के 5 क्वेश्चन आपके रहेंगे रीजनिंग के, जो बहुत बेसिक सी रीजनिंग आती है, सिंपल रीजनिंग है, जो आपके बेसिक कॉमन सेंस के हिसाब से भी आप उसको आराम से क्वालिफाई कर सकते हैं। 45 क्वेश्चन 30 मिनट्स आपको अटेम्प्ट करने हैं। Question will be bilingual. Bilingual का मतलब है कि हिंदी इंग्लिश दोनों में आपके सामने क्वेश्चन रहेंगे और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेंगे। मतलब कि क्वेश्चन आपको पढ़ना है, सिचुएशन पढ़नी है और उसके 4 वायबल ऑप्शंस आपके सामने दिए होंगे, जिसमें से जो भी ऑप्शन आपके हिसाब से आपकी पर्सनालिटी को ज़्यादा सूट करता है उसको आपको OMR sheet पे टिक करना है। मतलब कि ये टेस्ट सिर्फ और सिर्फ आपके साइकोलॉजी का नहीं है, आपके टाइम मैनेजमेंट का भी टेस्ट है। तभी इसमें लास्ट में 5 क्वेश्चन जो आपके हैं वो रीजनिंग के रखे गए हैं। इसमें कोई स्पेसिफिक मार्किंग स्कीम ऐसी नहीं होती है, ना ही कोई नेगेटिव मार्किंग है। दैट्स वाई रीजनिंग के क्वेश्चन सिर्फ आपके टाइम मैनेजमेंट स्किल को बढ़ाने के लिए और आपके प्रेशर को बढ़ाने के लिए आपके सामने रखे गए। OMR sheet में प्रैक्टिस डेफिनेटली जब भी आप करें तो आप हमेशा प्रैक्टिस OMR sheet के अंदर करें, ताकि आपके अडाप्टेबिलिटी टेस्ट 1 का जो भी रिस्पॉन्स है उसमें सिर्फ वही कैंडिडेट बाहर होते हैं जो या तो किसी क्वेश्चन को छोड़ें या तो फिर वो क्वेश्चन में प्रॉपरली बबल को फिल ना करे OMR sheet के अंदर। अगर आपने OMR sheet के बबल को प्रॉपरली फिल नहीं किया तो उसका रिस्पॉन्स ये होगा कि मशीन आपके आंसर्स को रीड नहीं कर पाएगी और कहीं ना कहीं ये मान लिया जाएगा कि आपने किसी क्वेश्चन को छोड़ा है और वो फिर काउंट होगा कि आप जीरो मार्किंग में काउंट हो जाएगा और फिर वो आपके रिजेक्शन का रीजन बन सकता है। अडाप्टेबिलिटी टेस्ट 1 क्वालिफाई करने के बाद आता है आपका अडाप्टेबिलिटी टेस्ट 2, जिसको लेके सबसे ज़्यादा वहम और डर रहता है कैंडिडेट्स के अंदर, क्योंकि PFT में आप दौड़ लगा के क्वालिफाई कर सकते हैं। अडाप्टेबिलिटी टेस्ट 1 में हिंदी इंग्लिश दोनों में वहाँ पे भी कोई कंफ्यूजन नहीं है, बेसिक्स आपके साइकोलॉजी का टेस्ट है। पर जो मैक्सिमम कैंडिडेट बाहर होते हैं वो आपके अडाप्टेबिलिटी टेस्ट 2 में बाहर होते हैं, जहाँ पे पूरा प्रोसीजर आपका इंग्लिश लैंग्वेज में ही होगा। यहाँ पे आपके पास ऑप्शन नहीं है हिंदी में स्विच करने का। आप चाहें तो डेफिनेटली हिंदी में परफॉर्म कर सकते हैं, बट वो आपके सिलेक्शन में एक बाधा बनेगा और आपके सिलेक्शन से दूर ले जाएगा। अडाप्टेबिलिटी टेस्ट 2 के एक प्रोसीजर के बारे में डेफिनेटली हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। पहले पहले का प्रोसीजर क्या था और अब नया प्रोसीजर क्या हो गया, दोनों के बीच में डिफरेंस आपको समझना पड़ेगा।
पहले अडेप्टेबिलिटी टेस्ट टू में आप सबको एक सेमी सर्कल में बैठाते थे चेस्ट नंबर वाइज, फिर आपको एक प्रिंटेड शीट ऑफ पेपर देते थे जिसमें किसी टॉपिक के बारे में 10 से 15 लाइन लिखी होती थी। आपको उसको पढ़ने का 5 मिनट का समय दिया जाता था। फिर उसके बाद आपको 1 मिनट का समय मिलता था खुद का इंट्रोडक्शन और उस टॉपिक के बारे में नरेशन करने के लिए। जैसे ही लास्ट वाले का नरेशन और इंट्रोडक्शन खत्म होता, आपका ग्रुप डिस्कशन स्टार्ट होता था और फिर आप सभी को मिलके उस दिए गए टॉपिक पर डिस्कस करना होता था। तो यहाँ पे क्या हो रहा था कि उन्होंने ऑब्जर्व किया कि काफ़ी ज़्यादा कैंडिडेट अपनी इंग्लिश कम्युनिकेशन को दिखाने के बजाय उसी आर्टिकल को रट के बोलना शुरू कर दिए थे। So that was not becoming a test of your English communication, but वो रादर एक रटने का टेस्ट हो गया था। तो उसको रिजॉल्व करने के लिए अब जो नया पैटर्न आया आपके अडेप्टेबिलिटी टेस्ट टू में, वो कुछ इस तरह से है कि आपको फिर से सेमी सर्कल में बैठाया जाएगा, बट यहाँ पे आपको दो blank A four sheet of paper देंगे। एक शीट ऑफ पेपर आपका रफ वर्क का रहेगा, सेकंड आपका फेयर वर्क के लिए रहेगा। अब आपको यहाँ पे प्रिंटेड कंटेंट देने के बजाय जो ऑफिसर आपके सामने रहेगा वो उसी कंटेंट को आपको बोल के सुनाएगा। उसकी स्पीच कम से कम 5 से 10 मिनट तक चलेगी और उनके बोलते टाइम पे ही आपको एक रफ शीट जो दी गई है उसमें आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को लिख लेना है, जो आपके हिसाब से आपको आगे आर्टिकल लिखने में मदद करेंगे। सो, जो भी फैक्ट है, जो भी नंबर्स है, जो भी ऐसी इंफॉर्मेशन है, कोई वर्ड है जो आपको लगता है कि हाँ अच्छा वर्ड था जो आपको यूज़ करने का मन है, तो सारी चीज़ों को आप डिटेल में नोट करेंगे अपने रफ वर्क में। उस शीट का कोई असेसमेंट नहीं होगा, तो आप उसमें किसी भी तरह की हैंड राइटिंग में आप लिख सकते हो, उसका कोई पैरामीटर नहीं है चेक करने का। आप अपने कंफर्ट के हिसाब से, आपको जिस हिसाब से भी आपको कंफर्ट है रफ शीट बनाने में, आप वैसे उसमें कंटेंट को नोट करें। ऑफिसर की स्पीच खत्म होने के बाद आपको 10 मिनट का समय दिया जाएगा। जो दूसरा A four sheet of paper है उसमें आपको एक पेज का आर्टिकल लिखना है। अब एक पेज का आर्टिकल, नंबर ऑफ लाइंस आपकी डिफाइंड नहीं है, बट एटलीस्ट आप कोशिश करें कि जब आप बिना पैराग्राफ गैप दिए लिखें तो एटलीस्ट आप 3/4 ऑफ द पेज लिख पाएँ। 10 मिनट बहुत होते हैं उस आर्टिकल को लिखने के लिए। इवन आई वुड से कि आप 7 से 8 मिनट में आर्टिकल को लिख के खत्म कर दें, फिर उसको पूरा 2-3 बार पढ़ लें, बिकॉज वही कंटेंट फिर आपको आगे जाके ग्रुप डिस्कशन में इस्तेमाल करना है। 10 मिनट उस टॉपिक को लिखने के बाद फिर वो शीट आपसे वापस ले ली जाएगी। रफ शीट आपके पास ही रहेगी, फेयर शीट आप सबमिट कर देंगे अपने नाम और चेस्ट नंबर के साथ। सबकी शीट सबमिट होने के बाद फिर आपका ग्रुप डिस्कशन स्टार्ट होगा और ग्रुप डिस्कशन में आप सभी को मिलकर डिस्कस करके उस टॉपिक के बारे में अपनी अपनी राय को सामने प्रकट करना है। Always remember it is a discussion not a debate. यहाँ पे ऐसा नहीं है कि जो सबसे ज़्यादा बोलेगा, जो सबको हरा देगा बोलने में, वो उसका, उसका सिलेक्शन होगा।
डिस्कशन का मतलब सिर्फ ये है कि जो भी आपको लगता है आपके बारे में, आपकी राय क्या उस टॉपिक के बारे में, वो आप लिखें, बताएं सामने वाले को, और सामने वाला उसके बारे में क्या सोचता है उसको आप प्रॉपरली सुने भी। डिस्कशन करने का सिंपल सा मतलब ये होता है कि आप कब बोलना है, कब सुनना है और कब दूसरों की बातों को मिला के नया पॉइंट बनाना है। That's all you have to do. आज का टॉपिक जो वीडियो का मेन टॉपिक है वो ये है कि क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं आपके ग्रुप डिस्कशन के, जिनके आने की संभावनाएं ज़्यादा हैं। हंड्रेड परसेंट टॉपिक नहीं आएंगे इसलिए नहीं बोल रहे, बिकॉज किसी को नहीं पता कि हंड्रेड परसेंट टॉपिक कौन से आते हैं, बट नाइन्टी नाइन परसेंट आप इस श्योरिटी के साथ चलेंगे जो भी टॉपिक यहाँ पे बताए जा रहे हैं, चांसेस काफ़ी हैं कि या तो वही टॉपिक आएंगे या तो फिर उनसे मिलते जुलते टॉपिक भी आ सकते हैं। इन टॉपिक्स को आप अम्ब्रेला टॉपिक भी बोल सकते हो। लाइक अगर आप सपोज आपने वुमेन एम्पावरमेंट के बारे में पढ़ लिया, तो अगर आपने अच्छे से वुमेन एम्पावरमेंट के बारे में पढ़ा है तो अगर आपके सामने ये टॉपिक भी आता है कि what is the role of women in defence या what is the role of women in medical sciences, तो आप उन दोनों टॉपिक को रिलेट करके प्रॉपरली बता सकते हैं उस टॉपिक के बारे में। तो इन टॉपिक्स को बोलते हैं अम्ब्रेला टॉपिक। तो कोशिश करें शुरुआती चरण में अपने प्रिपरेशन के आप अम्ब्रेला टॉपिक पे ज़्यादा फोकस करें, फिर धीरे धीरे आप स्पेशलाइजेशन करें अलग अलग टॉपिक्स का। कुछ टॉपिक जो आपके आने वाले Phase 2 के लिए इंपॉर्टेंट है वो पहला टॉपिक है, आई होप इसका आप नोट बना लें। मैं थोड़ी थोड़ी देर पे स्क्रीन से हटता रहूंगा ताकि आप एक स्क्रीनशॉट भी ले सकें। सो, पहला टॉपिक जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है that is role of Indian Airforce in national technological advancement. Second is youth in politics. Third is is Indian cinema industry running the youth of India, the impact of technology on society, artificial intelligence and its potential impact on job. काफ़ी ज़्यादा टॉपिक जो आपके वहाँ पे भी आते हैं वो आपके यूथ ओरिएंटेड ज़्यादा आते हैं। यूथ ओरिएंटेड करने का सिर्फ इतना सा सिंपल सा मतलब है कि जो भी चीज़ें हमारे यूथ को अभी इम्पैक्ट कर रही हैं, और यूथ कौन है वो है आप। सो जो भी चीज़ें आपकी लाइफ को इम्पैक्ट कर रही हैं, क्या आप उनको लेके अवेयर हो या नहीं। बेसिक सा मतलब ये होता है अगर आप वो सिंपल बेसिक टॉपिक अगर यूथ से जुड़े हुए उठाते हैं तो। तो ये पांच टॉपिक आने के चांसेस काफ़ी अच्छे हैं। नेक्स्ट टॉपिक जो आपको पढ़ना है that is potential of the blue economy in India, why is crime increasing in our society, is India in the position to boycott Chinese products, child labour, are we forgetting our seven sisters. Seven sisters आप कंफ्यूज ना हो, we are talking about north eastern states. तो कई बार ऐसा होता है कि नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में अगर कोई प्रॉब्लम आ रही है, कोई इंसर्जेंसी का केस है, तो हम लोग उसको उतना सीरियसली नहीं लेते, माने मीडिया भी उसको उतना सीरियसली नहीं लेते जितना अगर हम सेंट्रल अगर स्टेट में हो तो उतना सीरियसली लेंगे। लाइक जो हमारा रिसेंटली केस हुआ था हमारे नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में राइट्स हो गए थे, अगर वही राइट हमारे उत्तर प्रदेश या फिर महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश या बिहार में होता तो वो हर न्यूज़ चैनल में छाया होता। तो ये कहीं ना कहीं एक इशू हो जाता है कि क्या नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स को हम कहीं ना कहीं इग्नोर करते हो। तो इस टाइप के बेसिक इंटरनेशनल और नेशनल लेवल के इंटरेस्ट के जो टॉपिक है वो आपके आने के चांसेस भी ठीक ठाक रहते हैं। फिर आपका नेक्स्ट टॉपिक है air pollution and its effect, basic topic है। Mid day meal, global warming and its effect, addition of smart media, Addiction of social media, noise pollution and prevention, NRC, honesty is the best policy, gender in politics, global refugee crisis, freedom of media, work from home pros and cons, post covid world. Post covid world जो है I would say again and again कि इसको आप प्रॉपरली प्रिपेयर करके जाएं। हर एक सेक्टर में अलग अलग, एजुकेशन में अलग कि एजुकेशन पोस्ट कोविड वर्ल्ड में क्या इंपैक्ट हुआ था कि हमारी ऑनलाइन एजुकेशन हो गई थी, तो फिर आपको इसके बारे में पढ़ना पड़ेगा कि ऑनलाइन एजुकेशन के प्रोज एंड कॉन्स क्या होते हैं। तो पोस्ट कोविड वर्ल्ड में जब भी आप प्रिपेयर करें तो हर एक एस्पेक्ट का डीप प्रिपरेशन रखें। हम मेडिकल साइंसेज की बात कर सकते हैं कि किस हिसाब से India ने प्रोग्रेस किया, क्या क्या और रिफॉर्म्स की ज़रूरत है। सोशल स्ट्रक्चर के बारे में बात कर सकते हैं, माइग्रेंट वर्कर्स के बारे में बात कर सकते हैं। तो अपने दिमाग में वापस आप जाएं क्योंकि आप सबने इस आपदा को झेला था सबके साथ मिलके, तो क्या क्या प्रॉब्लम हम लोग को झेलनी पड़ी थी और क्या क्या लाइफस्टाइल में चेंज आए हमारे अंदर, वो सब आपने लाइक फर्स्ट हैंड आपने उसको एक्सपीरियंस किया है। तो अगर इससे रिलेटेड कोई टॉपिक आता है तो ये आप एटलीस्ट एक्सपेक्टेड रहता है कि अपने पर्सनल एक्सपीरियंस को जोड़ के आप एक वैल्यूएबल पॉइंट को ऐड करेंगे डिस्कशन के अंदर। नेक्स्ट पॉइंट है disaster management in India, doubling the farmers income by twenty, 2022 and how can India achieve this. अब यहाँ पे स्पेसिफिक इस टॉपिक पे आप मत जाएं, इस will be something like कि आप फार्मर्स को कैसे हेल्प कर सकते हैं। जो आपके टॉपिक आएंगे वो इतने स्पेसिफिक नहीं आते कि हम 2022 तक कैसे डबल करेंगे इनकम या 2000 आगे आने वाले सालों में किस तरीके से हम लोग इनकम को डबल करेंगे, या फिर India उसको पाने में अच्छी सक्सेसफुल हुआ है कि नहीं हुआ। तो इतने स्पेसिफिक टॉपिक आपके नहीं आएंगे, बट जनरलाइज टॉपिक आता है कि what is the condition of farmers in India and how can we improve it. तो आप जनरलाइज टॉपिक को ज़्यादा पढ़ें। Next, retirement home pros and cons, status of women in India, generalise topic है। Should reservation be based on economic status, jobs versus entrepreneurship, कई बार ये टॉपिक रिपीट हुआ तो इसके बारे में प्रॉपर डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन आप रखें। Should freedom of expression have limits? Now freedom of expression को लेके कई बार अक्सर न्यूज़ आते रहते हैं, that's why you need to be very much clear about this topic. Make in India project, AI, old age home, peer pressure, NCC training. NCC training को कई बार एनसीसी ट्रेनिंग आता है और कई बार इसको चेंज करके वो डेफिनेटली पूछ सकते हैं कि कंपलसरी मिलिट्री ट्रेनिंग, क्या सभी को कंपलसरी मिलिट्री ट्रेनिंग देनी चाहिए या नहीं, तो वो एनसीसी से जोड़ के क्वेश्चंस भी आपके सामने पूछ सकते हैं। Next, women employment, military training, वही जो मैंने डिस्कस किया अभी आपसे। India in sports and Olympics, India in sports and Olympics और condition of sports person in India इसलिए आ सकता है because of the recent case, recent जो स्ट्राइक्स हो रहे थे हमारे बाय our रेसलर्स, तो उसकी वजह से टॉपिक आने के चांसेस बढ़ जाएंगे कि हमारे India में कंडीशन क्या है स्पोर्ट्स की। बट हमेशा आप ख्याल रखिए कि जब भी इस टाइप के सेंसिटिव टॉपिक आपके सामने आए, as a aspirant for defence forces, आप कभी भी गवर्नमेंट या किसी भी एजेंसी या किसी पर्टिकुलर पर्सन के अगेंस्ट बातें आप नहीं करेंगे।
आप जो भी टॉपिक उठाएंगे हमेशा जनरलाइज टॉपिक होगा कि एक अवेयर डिफेंस पर्सनल की तरह ही आप वहाँ पे डिस्कस करेंगे। पॉलिटिकल अप्रोच को आप वहाँ पे लेके नहीं जाएंगे, अदरवाइज वो बहुत नेगेटिवली इंपैक्ट डालता है आपकी पर्सनैलिटी के ऊपर। नेक्स्ट टॉपिक है CCTV. So these are the many topics जो आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं, जो आने की चांसेस ज़्यादा हैं। इसी तरीके के आने वाले समय में और वीडियोस आपके सामने और लाइव क्लासेस आपके सामने आती रहेंगी जिसमें आपके सारे डाउट्स को क्लियर किया जाएगा। बट तब तक के लिए अपनी प्रिपरेशन पे आप प्रॉपर जोर दें, ज़्यादा समय नहीं है आपके Phase 2 आने में। अपने फिजिकल फिटनेस पे आप डेफिनेटली फोकस करें। SRT के लिए you can go to Major Kalshi classes book, तो वहाँ पे आपके जितने SRTs आते हैं that will be more than enough for you. और GD के लिए आप अभी से लग जाए, इंग्लिश कम्युनिकेशन अगर आपकी अच्छी नहीं है तो वो डेवलप होने में समय लेता है। और इन टॉपिक्स को अगर आप कवर कर लेंगे तो कहीं ना कहीं आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस आएगा कि जो भी टॉपिक्स आपके सामने आने वाले हैं कि आप उन पे बोल पाएंगे या नहीं। बट प्रैक्टिस आप अपनी इस तरीके से रखिए कि टॉपिक कोई भी आए, जो कंटेंट आपको ऑफिसर बोल के सुनाएगा उससे आप प्रॉपरली एक आर्टिकल लिख सकें और उस आर्टिकल की हेल्प से आप डिस्कशन में पार्टिसिपेट कर सकें। डिस्कशन में कैसे पार्टिसिपेट करना है, क्या स्ट्रैटेजी रहेगी, कितनी बार पार्टिसिपेशन करना है, इंग्लिश को कैसे इंप्रूव करना है, इन सब के लिए जल्दी आपके सामने और वीडियोस आते रहेंगे। तब तक के लिए जय हिंद एंड कीप प्रैक्टिसिंग हार्ड।